Examdwar चैनल पर स्वागत है। लाइक करें हमारे वीडियोज़ को, साथ ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नए वीडियोज़ मिलते रहे। तो आइए शुरू करते हैं। आप सभी का Examdwar चैनल में stet bihar का भी एग्जाम चल रहा है, तो इससे संबंधित samajik vigyan के अंतर्गत जो चार सेक्शन है, इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र और राजनीति शास्त्र, उसका भूगोल का पार्ट थ्री लेकर के फिर से मैं हाजिर हूँ। पचास क्वेश्चन का सीरीज लेकर के आया हूँ। एग्जाम में अभी जो है बार बार ये कमेंट बॉक्स में पूछा जा रहा है कि एग्जाम में क्या अलग अलग सेक्शन वाइज जैसे अर्थशास्त्र या इतिहास या भूगोल या राजनीति शास्त्र का अलग अलग पूछा जा रहा है, तो नहीं, सब मिक्स करके पूछा जा रहा है। पहले क्या था, जब फॉर्म भरा गया था तो उस समय फॉर्म भरने में ऑप्शन दिया गया था कि शिक्षण कला एवं अन्य दक्षता से पचास क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, वो सबके लिए कॉमन है। लेकिन पचास पचास नंबर के दो पार्ट में आएंगे, ऐसा फॉर्म भर, भरते वक्त फिल किया गया था कि इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र और अर्थशास्त्र में से कोई दो पार्ट आपको देना पड़ेगा। लेकिन जब एग्जाम अभी चल रहा है तो उसके नए पैटर्न के हिसाब से सारे क्वेश्चन को मिक्स कर दिया जा रहा है। मतलब पचास क्वेश्चन जो शिक्षण कला है उसमें तो REASONING MATHS है ही है, दो चार पाँच जो भी, उसके अलावा जो इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र चारों से मिक्स करके पूछा जा रहा है सौ क्वेश्चन, बीस बीस पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन का ले लीजिए। तो इसलिए मैं आपको पचास पचास का सेट इसलिए लेकर आ रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आप क्वेश्चन देख पाए। तो वो चारों सेट इतिहास, भूगोल, राजनीतिक शास्त्र, अर्थशास्त्र के अलग अलग वीडियोज भी मैं अवेलेबल है हमारे चैनल पे, सबको देखिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आप क्वेश्चन पढ़ पाए और एग्जाम में बेहतर स्कोर पढ़ पाए, मैक्सिमम क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर पाए। उसके अलावा हम मिक्स करके कंबाइंड डेढ़ सौ क्वेश्चन का जो एग्जाम में पूछा जा रहा है सेम उसी पैटर्न पे डेढ़ सौ क्वेश्चन का महामैराथन सेट भी लेकर के आ रहे हैं, उसको भी देखिए ताकि आपको एग्जाम के जैसा ही आपको आइडिया हो जाए कि डेढ़ सौ क्वेश्चन आप कैसे सोल्व करेंगे। जैसे मैथ्स भी है, REASONING भी है, सब मिला करके, तो वो भी हम लेके आ रहे हैं, वो भी हमारे चैनल पे वीडियो उपलब्ध है और आगे भी हम अभी लेके आएंगे जब तक आपका एग्जाम है। अभी ये जो भूगोल का पार्ट थ्री हम लेकर के आए, पचास क्वेश्चन का सेट है। भले ही इसमें पचास क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछे जा रहे हैं, पच्चीस छब्बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लेकिन जितना ज़्यादा आप क्वेश्चन पढ़ लेंगे उतना आपके लिए सही रहेगा। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन लेते हैं, कावेरी नदी विवाद का संबंध निम्नलिखित में से किस किस के बीच में है? बहुत पुराना विवाद है ये और ये कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में है कावेरी जल विवाद। समुद्र तल से ऊपर विश्व की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो वो है हिमालय पर्वत श्रृंखला, सबसे ऊंची। निम्नलिखित में से किस ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है या चांद नहीं है? तो बुध का कोई उपग्रह नहीं है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अट्ठाईस फरवरी को भी जो BIHAR STET का एग्जाम हुआ था उसमें इस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे। पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी आनति पर घूमती है? तो साढ़े तेईस डिग्री पे घूमती है।
वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन निम्नलिखित में से किसके कारण होते हैं? तो क्षोभ मंडल के कारण होते हैं। मौसमी संबंधी घटनाएं क्षोभ मंडल। मार्बल किसका कायांतरित रूप है? तो मार्बल जो है चूना पत्थर का कायांतरित रूप है। एग्जाम में सेम ऐसे क्वेश्चन आएंगे, आप अगर एक बार दो बार वीडियो को देख लीजिएगा अच्छे से। मेरे जितने वीडियोज है STET के अभी जो पिछले चार पाँच दिन में हमने आपके लिए तैयार किया है नए पैटर्न पे, आप देख लीजिए, आपका एग्जाम में आप बहुत अच्छा स्कोर करेंगे। 120 130 एबव स्कोर कर पाएंगे अगर सारे वीडियो आप देख ले अच्छे से, तो गारंटी है इसकी। इसलिए मैं चाहता हूँ आप डेढ़ सौ का डेढ़ सौ स्कोर करें, बेहतर करें, और निगेटिव मार्किंग नहीं है इसलिए हंड्रेड परसेंट अटैम्प्ट करके आए। चलिए, थल समीर और समुद्र समीर बनने का कारण क्या है? इसका कारण है संवहन। बहुत स्टूडेंट को ये नहीं पता होता है कि निगेटिव मार्किंग है कि नहीं, तो मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल के सदस्य हैं तो आपको ये जानने का हक है कि BIHAR STET के एग्जाम में कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। तो अगर आपने 120-30 क्वेश्चन जितना ही बना लिया है सही सही, तो जो क्वेश्चन बच रहा है एग्जाम खत्म होने से टाइम आपके कोने पर ऊपर में राइट साइड में, चूँकि ऑनलाइन एग्जाम है तो ऊपर में टाइम घटता हुआ दिख रहा होगा। जैसे आपके पास 10-15 मिनट टाइम होगा, 5 मिनट बचा हुआ, आप और भी अटैम्प्ट जो बच गया आप नहीं कर पा रहे तो उसको जो भी ए बी सी डी जो भी करना है आप तुक्का लगा लीजिए लास्ट का, लेकिन छोड़ के मत आइए, क्योंकि आपको निगेटिव मार्क्स है नहीं, तो 2 4 5 जो भी सही हो जाएंगे। तो जो भी आपका लास्ट में बच रहा है उसमें आप पूरा का पूरा अटैम्प्ट कर दे। अगर 15 क्वेश्चन बच रहा है, 10 क्वेश्चन बच रहा है, तो पूरा ए मार दे, बी मार दे, सी मार दे, को जो भी मारना है आपको जो भी लगता है, या उसमें आप ऑप्शन से देख लीजिए कि उस क्वेश्चन में कौन-कौन से ऑप्शन नहीं हो सकते। मान लीजिए 4 ऑप्शन है और 2 आपको लगता है कि ये तो हो ही नहीं सकते, तो वो 2 को पिक आउट कीजिए, उसको बाहर कीजिए, जो बच गए 2 उसमें से कोई भी तुक्का लगा लीजिए लास्ट में जब आप नहीं कर पा रहे हैं तब। बनाते वक्त तो आपको पूरा अच्छे से बनाना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। पृथ्वी पर सबसे गहरा गर्त या सरफेस डिप्रेशन है, मैरियाना ट्रेंच बोलते हैं उसको, या मैरी-, मैरियाना खाई भी बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट, ग्रीन अकाउंटिंग का अर्थ है, ग्रीन अकाउंटिंग का अर्थ है डैश के आकलन को ध्यान में रखते हुए देश की राष्ट्रीय आय को मापना, प्रदूषण और पर्यावरणीय क्षति को ध्यान, आकलन ध्यान में रखते हुए। चलिए, पारिस्थितिक प्रणाली क्या होती है? जैव प्रणाली होती है। एक और जानकारी दे दूं, BIHAR STET का एग्जाम जब खत्म हो जाएगा उसके बाद निश्चित रूप से इसमें बहुत सारा हमारे जो स-, ए, इस Examdwar के सदस्य हैं, जो भी सब्सक्राइबर हैं, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट आप लोग होंगे जो रेलवे एनटीपीसी और ग्रुप डी का फॉर्म भरे होंगे, जिसका एग्जाम 15 दिसंबर को घोषित किया है रेलवे ने। तो उसके लिए हम आपको 100% कंप्लीट सीरीज लेके आ रहे हैं। मैं खुद एनटीपीसी कितनी बार क्वालिफाई कर चुका हूं और आपको 82, 85, 90, 92 मार्क्स तक मैंने उसमें स्कोर किया है हंड्रेड में। तो इसके लिए आपको मैं बेहतर एकदम क्रीम अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बेहतर सीरीज लेके आ रहा हूँ आफ्टर STET EXAM. तो आप सभी जुड़े रहें, बने रहें, जितना हो सके दोस्तों को बताएं ताकि रेलवे का एनटीपीसी चूँकि सीट बहुत ज़्यादा है तो आप निश्चित रूप से नौकरी हासिल करें अगर आपने फॉर्म भरा है तो। तो हम इसके STET के एग्ज़ाम खत्म होने के बाद लेके आएंगे, शुरू करेंगे 25 सितंबर से। चलिए बढ़ते हैं आगे, तो क्वेश्चन लेते हैं 61 नंबर। एक विशेष प्रकार का कुआं जिसमें जल स्तंभ के दबाव के कारण पानी स्वतः एक छेद से भूपृष्ठ पर उठ आता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं उष्णोत्स बोलते हैं, उष्णोत्स। बढ़ते हैं आगे। निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा म्यांमार से नहीं लगती है? हमारे चैनल पे आपको एक वीडियो मिल जाएगा जिसमें हमने नॉर्थ ईस्ट उत्तर पूर्वी राज्यों के बारे में डिटेल बताया कि कौन सा सीमा किससे लगता है, नहीं लगता है, सारे राज्यों का डिटेल, तो आप वो चैनल पे जाकर देख सकते हैं। चलिए तो इसका आंसर बताते हैं कि मेघालय जो है ये सीमा जो है म्यांमार से नहीं लगती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी गोदावरी है। निम्नलिखित में से किन भारतीय राज्यों में शीत ऋतु में पश्चिमी मौसम विक्षोभों के कारण वर्षा होती है? तो पंजाब और हरियाणा। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गेहूं का उत्पादन नहीं करता है? तो तमिलनाडु जो है गेहूं का उत्पादन नहीं करता है। भारत में लोहा उत्पादन करने की लागत अन्य देशों की तुलना में किस कारण काफ़ी कम है? क्योंकि कोयला और लोहा एक ही क्षेत्र में मिल जाते हैं। ठीक है, आपको पता है झारखंड में उपलब्ध है दोनों भरपूर मात्रा में। सन 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में पुरुष साक्षरता दर कितनी थी? तो अस्सी दशमलव नौ जीरो प्रतिशत थी पुरुष साक्षरता दर। भारत के किस राज्य ने घरों में वर्षा जल संचय को अनिवार्य बनाया है? तमिलनाडु ने। निम्नलिखित देशों में से किस देश की सीमा अफगानिस्तान से नहीं लगती है? हमेशा ध्यान रखिए कि लगती है नहीं लगती है। जॉर्जिया की सीमा जो है अफगानिस्तान से नहीं लगती है। निम्नलिखित में से किसको लाल ग्रह कहा जाता है? तो मंगल को लाल ग्रह कहा जाता है। और व्यापारिक पवनें कहाँ से चलती है? तो उपोष्ण उच्च दाब से चलती है व्यापारिक पवनें। डोलामाइट है, अवसादी शैल है डोलामाइट। निम्नलिखित में से कौन सी जगह भारत में जैव विविधता के लिए प्रमुख स्थल या हॉट स्पॉट है? तो पश्चिमी घाट जो है हॉट स्पॉट है। एल नीनो है उष्ण समुद्री धारा। एल नीनो जो है उष्ण समुद्री धारा है एल नीनो।
उच्चतम कोटि और सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला कोयला कौन सा है? एंथ्रासाइट जो है सबसे बढ़िया कोयला है। परभक्षण की निम्नलिखित परिस्थितियों में से किस में शिकार के ऊपर परभक्षी का अधिक नियंत्रण होगा? छिपकली और कीट वाले मामले में, ठीक है। किसी खेत में सांप और गिद्ध चूहों को खा रहे हैं, यदि उसी खेत में जंगली कुत्तों को छोड़ दिया जाए तो तत्काल परिणाम क्या होगा? चूहों की संख्या में कमी हो जाएगी। उधम सिंह नगर जिला निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो सही उत्तर है इसका उत्तर प्रदेश में। उधम सिंह नगर उत्तर प्रदेश में है। निम्नलिखित में से वह कौन सी नदी है जिसका उद्गम भारतीय राज्य क्षेत्र में नहीं है? तो घाघरा जो है उसका उद्गम स्थल भारतीय राज्य क्षेत्र में नहीं है। निम्नलिखित में से वो दो राज्य कौन से हैं जिनमें लौटते हुए मानसून के दौरान प्रायः चक्रवात आते हैं? तो आंध्र प्रदेश और उड़ीसा, यहाँ चक्रवात आते हैं। भारत में कृषि के लिए रबर का पौधा कहाँ से लाया गया था? तो ब्राजील से आया था रबर का पौधा। निम्नलिखित में से ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत कौन सा है? तो प्रकाश वोल्टीय ऊर्जा जो है ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है प्रकाश वोल्टीय ऊर्जा। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में लिंग अनुपात दर महिलाएं प्रति हजार पुरुष है कितनी है? तो 943 थी। भारत हाल ही में भारत ने किस देश के साथ भू सीमा समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो बांग्लादेश के साथ किए हैं हस्ताक्षर। विश्व में कौन सा बड़ा द्वीप निम्नलिखित में से कौन सा है? विश्व में सबसे बड़ा द्वीप निम्नलिखित में से कौन सा है? तो यह ग्रीनलैंड है, सबसे बड़ा द्वीप है ग्रीनलैंड। हमारे सौरमंडल का सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र जो है सबसे चमकीला है। रेखांश की प्रत्येक डिग्री के लिए किसी जगह के स्थानीय समय में ग्रीनविच समय से कितना अंतर होता है? तो 4 मिनट का अंतर हो जाता है। आइसोबार रेखाएं किन स्थानों को आपस में जोड़ती है? एग्जाम में बार बार पूछा जा रहा है आजकल, तो आइसोबार ध्यान रखिएगा, बराबर दाब वाले को आइसोबार। गे, गेसर या गीजर एक जल स्रोत होता है जो नियमित अंतरालों पर जल और वाष्प फेंकता है। संवहनी वर्षा कहाँ होती है? तो विषुवतीय क्षेत्रों में होती है संवहनी वर्षा। दो समुद्रों को जोड़ने वाले पानी के संकीर्ण विस्तार को क्या कहते हैं? तो जल डमरू मध्य बोलते हैं इसको, स्ट्रेट बोलते हैं या जल डमरू मध्य।
निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन अजैव और नवीकरणीय है? तो जल जो है अजैव और नवीकरणीय है। पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण निम्नलिखित में से किसके द्वारा होता है? तो एक जीवन समुदाय और उसके पर्यावरण से पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण होता है। नीलंबी घाटी निम्नलिखित में से किसकी क्रिया द्वारा बनती है? तो हिमनद क्रिया द्वारा नीलंबी घाटी बनती है, याद रखिएगा। एनएमडी का तात्पर्य क्या है? तो राष्ट्रीय मौसम विज्ञान विभाग, एनएमडी राष्ट्रीय मौसम विज्ञान विभाग। अलकनंदा और भागीरथी नदियों के संगम का नाम क्या है? तो उसको देवप्रयाग के नाम से पुकारते हैं, दोनों नदियों का संगम। भारत में निम्नलिखित में से वह फसल मौसम कौन सा है जो मई जून में शुरू होता है और जिसमें धान और ज्वार बाजरा आदि मुख्य फसलें उगाई जाती हैं? तो फसल मौसम है खरीफ की जो फसल होती है जो मई जून में शुरू होता है, खरीफ फसलें। मैंग्रोव की खेती के लिए निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र प्रसिद्ध है? दक्षिणी चौबीस परगना का सजने खाली वाला जंगल। देखिए सुंदरबन का जंगल कहीं आता है, पश्चिम बंगाल में है चौबीस परगना। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में सबसे अधिक मैंगनीज पैदा करता है? ये हो जाएगा उड़ीसा। उड़ीसा जो है सबसे ज़्यादा मैंगनीज पैदा करता है। 2001 की जनगणना के अनुसार भारत में महिला साक्षरता दर कितनी थी? तो सही उत्तर है 53.67 प्रतिशत। इसी के साथ stet bihar का भूगोल मॉडल प्रैक्टिस सेट थ्री पचास क्वेश्चन का सीरीज यहीं खत्म होता है। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए आप इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, जहां आपको फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और व्हाट्सएप के लिंक मिल जाएंगे, जिस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। इसके अलावा आप Examdwar गूगल पर या यूट्यूब पर सीधे सर्च करके हमारे चैनल पर आ सकते हैं। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने अपने चैनल पर अन्य वीडियोज़ के लिंक को भी डाल रखा है, चैनल के वीडियोज़ को, जिस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल के वीडियोज़ को देख सकते हैं। हमारे चैनल के वीडियोज़ को देखिए, अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक भी कीजिए, शेयर कीजिए, दोस्तों को बताइए। साथ ही अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि आपके लिए अभी और भी बेहतरीन वीडियो आने वाले हैं। साथ ही SSC के लिए, रेलवे के लिए, RRB NTPC, group D, उसके अलावा स्टेट एग्जाम, साथ ही अभी BIHAR STET की वीडियोज़ तो आ ही रहे हैं। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।